पंडित जुगल किशोर शुक्ला, ये वो नाम है जिसने हिंदी पत्रकारिता को जगत में एक अलग पहचान दी। 30 मई 1826 ये वो तारीख है जिस दिन हिंदी पत्रकारिता की शुरुआत हुई थी। वैसे तो देश दुनिया में 30 मई की तारीख तमाम वजहों से दर्ज होगी, लेकिन ये भारत में हिंदी पत्रकारिता के लिए खास तारीख है। दरअसल देश में हिंदी भाषा में उद्दंत मार्तंड के नाम से पहला समाचार पत्र 30 मई 1826 को ही छपा था, इसलिए इस तारीख को हिंदी पत्रकारिता दिवस के रूप में मनाया जाता है। पंडित जुगल किशोर शुक्ला ने इसे कलकत्ता से साप्ताहिक के तौर पर शुरू किया था। जुगल किशोर शुक्ला वकील भी थे और कानपुर के रहने वाले थे। उस समय औपनिवेशिक ब्रिटिश भारत में उन्होंने कोलकाता को अपनी कर्मस्थली बनाया। स्वतंत्र भारत में देशवासियों की हक की बात करना बहुत बड़ी चुनौती बन चुका था। इसके लिए उन्होंने कोलकाता के बड़ा बाजार इलाके में अमरतल्ला लेन कोलुटोला से साप्ताहिक उद्दंत मार्तंड का प्रकाशन शुरू किया। यह साप्ताहिक पत्र हर हफ्ते मंगलवार को पाठकों तक पहुंचता था। स्वतंत्र भारत की राजधानी कोलकाता में अंग्रेजी शासकों की भाषा में अंग्रेजी के बाद बंगाल और उर्दू का प्रभाव था, इसलिए उस समय अंग्रेजी, बंगाल और फारसी में कई समाचार पत्र निकलते थे। हिंदी भाषा का एक भी समाचार पत्र मौजूद नहीं था। 1818-1819 में कोलकाता स्कूल बुक के बंगाल समाचार पत्र समाचार दर्पण में कुछ हिस्से हिंदी के भी होते थे। इस लिहाज से उद्दंत मार्तंड साहसिक प्रयोग था। इससे साप्ताहिक समाचार पत्र के पहले अंक की 500 प्रतियां छपी। हिंदी भाषी पाठकों की कमी की वजह से उसे ज्यादा पाठक नहीं मिल सके। दूसरी बात कि हिंदी भाषी राज्यों से दूर होने के कारण उन्हें समाचार पत्र डाक द्वारा भेजना पड़ता था। डाक दरें बहुत ज्यादा होने की वजह से इसे हिंदी भाषी राज्यों में भेजना भी आर्थिक रूप से महंगा सौदा हो गया था। पंडित जुगल किशोर ने सरकार से बहुत अनुरोध किया कि वे डाक दरों में कुछ रियायत दें, जिससे हिंदी भाषी प्रदेश में पाठकों तक समाचार पत्र भेजा जा सके, लेकिन ब्रिटिश सरकार इसके लिए राजी नहीं हुई। किसी भी सरकारी विभाग ने उद्दंत मार्तंड की एक भी प्रति खरीदने पर भी रजामंदी नहीं दी। पैसों की तंगी की वजह से उद्दंत मार्तंड का प्रकाशन बहुत दिनों तक नहीं हो सका और आखिरकार 4 दिसंबर 1826 को इसका प्रकाशन बंद कर दिया गया। आज का दौर बिल्कुल बदल चुका है। उद्दंत मार्तंड का शाब्दिक अर्थ है समाचार सूर्य। अपने नाम के अनुरूप ही उद्दंत मार्तंड हिंदी की समाचार दुनिया के सूर्य के समान ही था। उद्दंत मार्तंड के उद्देश्य को स्पष्ट करते हुए जुगल किशोर शुक्ला ने लिखा था, जो यथावत प्रस्तुत है या उद्दंत मार्तंड अब पहला पहल हिंदुस्तानियों के है जो आज तक किसी ने नहीं चलाया, पर अंग्रेजी और पारसी और बंगाली में जो समाचार का कागज छपता है उसका उन बोलियों को जानना और समझने वालों को ही होता है। और सब लोग पराये सुखा सुखी होते हैं, जैसे पराये धना धनी होना और अपनी राहतें पराई आंखें देखना, वैसे ही जिस गुण में जिसकी पेट ना हो उसको उसके रस का मिलना कठिन ही है। और हिंदुस्तानियों में बहुत तरह ऐसे हैं आप देख रहे थे the Nagari news, मैं हूं शेख जूही, शुक्रिया।